Your knees, put you right back on your feet, just so you could take advantage of me. Tell me.
तो आज मैं जिस कैरेक्टर के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो पूरे मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स में सबसे ज़्यादा पावरफुल सुपर हीरो है। इस कैरेक्टर को सबसे पावरफुल क्रिएट करने के बाद ही स्टैनली ने Thor को क्रिएट किया कि कोई ऐसा कैरेक्टर क्रिएट करते हैं जो कि Hulk को हरा सके। Thor को क्रिएट करने के बाद मार्वल वालों ने खुद के कुछ कुछ ओवर पावर कैरेक्टर्स को क्रिएट किया, लाइक डीसी के कैरेक्टर ज़्यादातर ओवर पावर्ड है, but I love DC because I am Marvel and DC fan. हाँ, तो हम मार्वल के ओवर पावर कैरेक्टर के बारे में बात कर रहे थे, तो मार्वल के ओवर पावर कैरेक्टर्स हैं Sentry, Hyperion, Captain Marvel, Scarlet Witch यानी कि वांडा। Captain Marvel और Scarlett witch फिर भी इतनी ओवर पावर्ड नहीं है, Sentry और Hyperion बहुत ओवर पावर्ड है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि Thor भी ओवर पावर्ड है, तो जी नहीं, Thor एक गॉड है और गॉड कितने पावरफुल होते हैं इसका अंदाज़ा आप लोग लगा सकते हो। Again move on Hulk. अगर मैं बात करूं Hulk की स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी और हीलिंग फैक्टर की, तो Hulk की स्ट्रेंथ का कुछ परसेंट ही हमने मूवीज़ में देखा है, ज़्यादा नहीं दिखाया अभी। चाहे वो बात करी जाए चित्तौरी को एक हाथ से रोकने की, या फिर एबोमिनेशन से लड़ने की, या Thor को कड़ी टक्कर देने की, या फिर Thor रैग्नारोक में फेनरिर वुल्फ से लड़ने की। ड्यूरेबिलिटी और हीलिंग फैक्टर को आप यहाँ देख सकते हो। फेनरिर वुल्फ जब उसको काटता है मतलब तो ब्लड निकलता है, लेकिन फिर ड्यूरेबिलिटी उसकी दिखती है हमें यहाँ पे और हील कर जाता है। आप सोच रहे हो मैंने Wolverine और डेडपूल की फोटो क्यों लगा रखी है, तो गाइस हीलिंग फैक्टर से रिलेटेड बात करने वाला हूँ यहाँ पे, इसलिए लगाई है। माना जाता है कि इन दोनों का हीलिंग फैक्टर सारे सुपर हीरो में सबसे ज़्यादा तेज़ है, लेकिन मैं कहूँ ये बात गलत है तो Hulk का हीलिंग फैक्टर इन दोनों से भी ज़्यादा तेज़ है। Hulk पे बुलेट का भी असर नहीं होता और बुलेट का कोई असर नहीं होता क्योंकि उसकी बॉडी बुलेट प्रूफ है। ये कह सकते हैं जितना गुस्सा उतना पावरफुल, जितना गुस्सा उतनी स्ट्रेंथ, उतनी ड्यूरेबिलिटी और उतने ही इसका हीलिंग फैक्टर, सब कुछ बढ़ जाता है गुस्से के हिसाब से। हम सब जानते हैं कि हमारा ब्रूस बैनर 7 PhD कर रखी है और बहुत ज़्यादा जीनियस है, लेकिन Hulk के केस में सब उल्टा है। उसके बाद जीरो लेवल इंटेलिजेंस है, दिमाग से कम और गुस्से ज़्यादा सोचता है। चलो आज के लिए इतने ही। मेरी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना यार, सब्सक्राइब करके जाओ, ठीक है, बहुत मेहनत लगती है।